दोस्तों, आज की वीडियो में बात करूंगा कि सिंगल फेज मोटर के कनेक्शन कैसे किए जाते हैं। दो कैपेसिटर के साथ में बिना स्टार्टर के इसको एमसीबी से ऑन या ऑफ कर सकते हैं। यहाँ आप देखेंगे मोटर में ऊपर दो कैपेसिटर लगे हुए हैं और नीचे एक कैपेसिटर है। ऊपर वाले दो कैपेसिटर हमारे रनिंग कैपेसिटर हैं जिनको पैरेलल में कनेक्ट किया है और नीचे वाला स्टार्ट कैपेसिटर है। ये हमारे आटा चक्की की मोटर है। दोस्तों, यहाँ पर मैंने आपको सिंगल फेज का एक मोटर दिखाया है। इस सिंगल फेज के मोटर में कैपेसिटर लगे हुए होते हैं। अगर यहाँ पर थ्री फेज का मोटर होता तो उसके अंदर आपको कैपेसिटर देखने को नहीं मिलता। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि मैंने आपको एक रनिंग कैपेसिटर दिखाया है और दूसरा स्टार्टिंग कैपेसिटर दिखाया है। इस मोटर को हम जो हमारा थ्री पिन प्लग टॉप है इसकी सहायता से चलाएंगे। यहाँ हम कोई भी स्टार्टर यूज नहीं कर रहे हैं। दोस्तों, मोटर के ऊपर आप देखेंगे कि यहाँ पर मैंने आपको दो वाइंडिंग दिखाई है। ये मोटर के अंदर की कहानी है। एक इसमें से हमारा स्टार्टिंग वाइंडिंग होती है और एक रनिंग वाइंडिंग होती है। सिंगल फेज का कोई सा भी मोटर आपके पास है, चाहे वो आपका फराटा फैन का मोटर हो, चाहे वो आपके कूलर का मोटर हो, टेबल फैन का मोटर हो या फिर आपके छत वाले पंखा सीलिंग फैन का मोटर हो, वहाँ पर भी आपको दो ही वाइंडिंग देखने को मिलेंगे। अब आप देखेंगे कि इस मोटर को चलाने के लिए सिर्फ हम न्यूट्रल और फेज का इस्तेमाल करेंगे प्लग टॉप की सहायता से। तो यहाँ पर हम एक Centrifugal Switch लगाते हैं इस मोटर के अंदर। इसको हम मोटर का क्लच प्लेट भी बोलते हैं। जब मोटर हमारा 70 टू 75 स्पीड पर पहुंच जाती है तो ये क्लच प्लेट जो स्टार्टिंग कैपेसिटर होता है इसका कनेक्शन हटा देता है। अब आप देखेंगे कि ये जो Centrifugal Switch है ये गवर्नर की सहायता से हमारे जो रोटर होता है उसके ऊपर लगा हुआ होता है। गवर्नर कुछ ऐसा दिखता है और इसके ऊपर ये हमारा Centrifugal Switch या क्लच प्लेट लगा हुआ होता है। तो अब हम इसके कनेक्शन समझते हैं। जो हमारे दोनों वाइंडिंग हैं, स्टार्टिंग वाइंडिंग और रनिंग वाइंडिंग, किसी किसी मोटर में चार तार मोटर से बाहर निकल आते हैं। उसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया है, इधर आई बटन में लिंक दे दूंगा जहां से जाकर के आप सीख सकते हैं। अभी भी आपको प्रॉपर तरीके से समझाऊंगा। अब मोटर के अंदर क्या होता है, स्टार्टिंग वाइंडिंग और रनिंग वाइंडिंग के एक सिरे को हम बाहर निकाल लेते हैं। इन दोनों के एक एक सिरे को एक तार में जोड़ देते हैं और एक तार बाहर निकाल लेते हैं। इसको हम न्यूट्रल बोलते हैं। अब चाहे तो आप ऊपर वाले दोनों तार जोड़ के बाहर निकाल लो, चाहे आप नीचे वाले वायर दोनों जोड़ करके बाहर निकाल लो, वो हमारा न्यूट्रल बन जाएगा। अब दोस्तों हम स्टार्टिंग वाइंडिंग का एक सिरा इस डॉट डॉट से बाहर निकाल लेते हैं कि जो डॉट लग रहा है ये मोटर के अंदर की कहानी है, हम बाहर कनेक्शन समझेंगे। जो रनिंग वाइंडिंग का एक सिरा है इसको भी हम इस डॉट से बाहर निकाल लेते हैं। अब आप देखेंगे कि हमारे तीन तार बाहर निकल आए हैं, एक वायर हमारा न्यूट्रल का है, एक हमारा स्टार्टिंग का और दूसरा रनिंग का। तो जो हमारा रनिंग कैपेसिटर होता है इसके दोनों सिरे से एक तार उठा करके हम एक अपना स्टार्टिंग पर कनेक्ट कर देते हैं और दूसरा हम रनिंग वाले पॉइंट पर कनेक्ट कर देते हैं। तो जो रनिंग कैपेसिटर है यहाँ से एक तार उठाएंगे और ये हमने स्टार्टिंग पर कनेक्ट कर दिया। दूसरे वाले तार को उठा करके हम रनिंग पर कनेक्ट कर सकते हैं। अब अगर ये दूसरे एक दूसरे के साथ इंटरचेंज हो जाते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जो हमने स्टार्टिंग पे लगाया इसको रनिंग पे लगा सकते हैं, रनिंग वाले को स्टार्टिंग पे भी लगा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारे रनिंग कैपेसिटर का कनेक्शन हो गया है। अब जो हमारा थ्री पिन प्लग टॉप है इसके न्यूट्रल वाले पॉइंट से एक तार उठाएंगे और इसको वाइंडिंग के न्यूट्रल वाले पॉइंट पर कनेक्ट कर देंगे। अब जो फेज वाला पॉइंट है यहाँ से फेज को उठा करके जो हमारा रनिंग वाइंडिंग होता है इसके ऊपर कनेक्ट करते हैं। अगर हम स्टार्टिंग वाले पॉइंट पर कनेक्ट कर देंगे तो मोटर हमारा उल्टा घूमने लग जाएगी। जितनी भी दोस्तों छोटी मोटर होती हैं उनका कनेक्शन कुछ इस टाइप से होता है। यहाँ हम न्यूट्रल और फेज देते हैं, इस वाले तार पर हम टैप लगा के छोड़ देते हैं तो हमारा मोटर चलने लगती है। लेकिन ये हमारी बड़ी मोटर है तो यहाँ पर हमको अपना स्टार्टिंग कैपेसिटर का भी कनेक्शन करना होता है। अब आप देखेंगे कि यहाँ रनिंग वाले पॉइंट पर फेज दिया है तो यहीं से ऊपर से एक तार उठाएंगे और इसको स्टार्टिंग वाले एक पॉइंट पर कनेक्ट कर देंगे। जो स्टार्टिंग कैपेसिटर का एक पॉइंट है यहाँ पर हमने फेज वाली सप्लाई लगा दी है और दूसरे वाले पॉइंट से सप्लाई को आउट करेंगे और इसको लेकर जाएंगे अपना जो Centrifugal Switch है इसके एक पॉइंट पर। अब Centrifugal Switch के दूसरे वाले पॉइंट से सप्लाई को आउट करेंगे और इसको ले जा कर के लगा देंगे जो हमारा ये स्टार्टिंग वाइंडिंग का पॉइंट है यहाँ पर। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर ही इसका कनेक्शन कर देता हूँ। ये भी तार हमारा स्टार्टिंग वाइंडिंग के एक पॉइंट पर आया हुआ है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। अगर कोई डाउट रह गया है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें ऐसे यूजफुल वीडियो देखने के लिए। जल्दी ही मिलूंगा आपसे एक नई वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।